Shri Ramcharitmanas अरण्यकांड नवहान परायण छठे विश्राम से आगे। जेही विधि कपट कुरंग संग धाई चले श्री राम, सो छवि सीता राखी और रटती रटती हरि नाम। जिस प्रकार कपट मृग के साथ श्री राम जी दौड़ चले थे, उसी छवि को हृदय में रख के वे हरि नाम राम नाम रटती रहती है। रघुपति अनुजहि आवत देखी, बाहिज चिंता कीनी विशेषी, जनक सीता परि हरिहु अकेली, आए हूँ तात बचन मम पेली। इधर श्री रघुनाथ जी ने छोटे भाई लक्ष्मण जी को आते देखा, बाह्य रूप में बहुत चिंता की और कहा कि भाई, तुमने जानकी को अकेली छोड़ दिया और मेरी आज्ञा का उल्लंघन करके यहाँ चले आए। निशीचर निकर फिर ही बन माही, मम मन सीता आश्रम नाही। गाही पद कमल अनुज कर जोरी, कहीं नाथ कहूँ मोही ना खोरी। राक्षसों के झुंड वन में फिरते रहते हैं, मेरे मन में ऐसा आता है कि सीता आश्रम में नहीं है। छोटे भाई लक्ष्मण जी ने श्री राम जी के चरण कमलों को पकड़ करके हाथ जोड़ करके कहा, हे नाथ, मेरा कुछ भी दोष नहीं है। अनुज समेत गए प्रभु तहवा, गोदावरी तट आश्रम जहावा। आश्रम देखी जानकी ही ना, भय विकल जस प्राकृत दीना। लक्ष्मण जी सहित प्रभु श्री राम जी वहां गए जहां गोदावरी के तट पर उनका आश्रम था। आश्रम को जानकी जी से रहित देख करके श्री राम जी साधारण मनुष्य की भांति व्याकुल और दीन दुखी हो गए। हाँ गुण खानी जानकी सीता, रूप शील व्रत नेम अपनीता, लक्षण समझाए बहु भांति, पूछत चले लता तरुपाती। वे विलाप करने लगे। हाँ गुना की खान जानकी, हाँ रूप शील व्रत और नियमों में पितृ सीते। लक्ष्मण जी ने बहुत प्रकार से समझाया। तब श्री राम जी लताओं और वृक्षों की पंक्तियों से पूछते हुए चले, हे खग मृग, हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृग नैनी, खंजन सुख कपोत मृग मीना, मधुप निकर कोकिला परवीना। हे पक्षियों, हे पशुओं, हे भोरों की पंक्तियों, तुमने कहीं मृगनयनी सीता को देखा है? खंजन, तोता, कबूतर, हिरन, मछली, भोरों का समूह, प्रवीण कोयल, कुंद कली दाड़िम दामनी, कमल सरद शशि अहि भामनी, वरुण पास मनोज धनु हंसा, गज केहरी निज सुनत प्रशंसा। कुंदकली, अनार, बिजली, कमल, शरद का चंद्रमा और नागनी, वरुण का पाश, कामदेव का धनुष, हंस, गज और सिंह, ये सब आज अपनी प्रशंसा सुन रहे हैं। श्री फल कनक कदली हर्षाई, निकु न संक सकुच मन माही, सुनो जानकी तो ही बिनु आजू, हर्षे सकल पाई जनु राजू। बेल, स्वर्ण और केला हर्षित हो रहे हैं। इनके मन में जरा भी शंका और संकोच नहीं है। हे जानकी सुनो, तुम्हारे बिना ये सब आज ऐसे हर्षित हैं मानो राज पागे हों, अर्थात तुम्हारे अंगों के सामने ये सब तुच्छ, अपमानित और लज्जित थे। आज तुम्हें न देख करके ये अपनी शोभा के अभिमान में फूल रहे हैं। कीमी सही जात अनख तो ही पाही, प्रिया बेगी प्रगटसी कस नाही, यही विधि खोजत बिलपत स्वामी, मनहु महा बिरही अति कामी। तुमसे ये स्पर्धा कैसे सही जाती है? हे प्रिय, तुम शीघ्र ही प्रकट क्यों नहीं होती? इस प्रकार अनंत ब्रह्मांडों के अथवा माँ महामयी में स्वरूपा भक्ति श्री सीता जी, स्वामी श्री राम जी सीता जी को सुख खोजते हुए इस प्रकार विलाप करते हैं मानो कोई महाविरही और अत्यंत कामी पुरुष हो। पूरन काम राम सुख राशि, मनुज चरित कर अज अविनाशी, आगे परा गीतपति देखा, सुमरत राम चरण जिन रेखा। पूरन काम अनंत की राशि, अजन्मा और अविनाशी श्री राम जी मनुष्यों के से चरित्र कर रहे हैं। आगे जाने पर उन्होंने गिद्धपति जटायु को पड़ा हुआ देखा। वह श्री राम जी के चरणों का स्मरण कर रहा था, जिसमें ध्वजा, कुलिश आदि की रेखाएं चिन्ह है।
कर सरोज सिर परसे कृपा सिंधु रघुबीर, निरखी राम छवि धाम मुख विगत भई सब पीर। कृपा सागर श्री राम जी ने अपने कर कमल से उसके सिर पर स्पर्श किया, उसके सिर पर कर कमल फेर दिया। शोभा धाम श्री राम जी का परम सुंदर मुख देख करके उसकी सब पीड़ा जाती रही। तब कह गीत बचन धरि धीरा, सुनहु राम बंझन भव भीरा। नाथ दसानन ये गति कीनी, तेही खल जनक सुता हरि लीनी। तब धीरज धर करके गीत ने ये वचन कहा, हे जन्म मृत्यु के भय का नाश करने वाले श्री राम जी सुनिए, हे नाथ, रावण ने मेरी ये दशा की है, उसी दुष्ट ने जानकी जी को हर लिया है। ले दक्षिण दिशि गयो गोसाई, बिलपति अति कुर्री की नाई। दरस लागी प्रभु राखेऊं प्राणा, चलन चाहत अब कृपा निधाना। हे गोसाई, वह उन्हें लेकर के दक्षिण दिशा को गया है। सीता जी कुर्री की तरह अत्यंत विलाप कर रही थी। हे प्रभु, मैंने आपके दर्शनों के लिए ही प्राण रोक रखे थे। हे कृपा निधान, अब ये चलना ही चाहते हैं। राम कहा तनु राखू ताता, मुख मुस्काई कही ते ही बाता। जाकर राम मरत मुख आवा, अधम मुकुत होई श्रुति गावा। श्री रामचंद्र जी ने कहा, हे तात, शीर को बनाए रखिए। तब उसने मुस्कुराते हुए मुंह से ये बात कही, मरते समय जिसका नाम मुख में आ जाने से महान पापी भी मुक्त हो जाता है, ऐसा वेद गाते हैं। सो मम लोचन गोचर आगे, राखो दे नाथ के ही खागे। जल भरी नयन कही रघुराई, तात कर्म निज ते गति पाई। वही आप मेरे नेत्रों के विषय होकर के सामने खड़े हैं। हे नाथ, हे नाथ, अब मैं किस कमी की पूर्ति के लिए देह को रखूं? नेत्र में जल भर करके श्री रघुनाथ जी कहने लगे, हे तात, आपने अपने श्रेष्ठ कर्मों से दुर्लभ गति पाई है। परहित बस जिन्हा की मन माही, तिन कहूँ जग दुर्लभ कछु नाही। तनु तजी तात जाहू मम धामा, देव कहाँ तुम पूर्ण कामा।
जिनके मन में दूसरे का हित बसता है, समाया रहता है, उनके लिए जगत में कुछ भी कोई भी गति दुर्लभ नहीं है। हितात शरीर छोड़ करके आप मेरे परम धाम में जाइए, मैं आपको क्या दूं? आप तो पूर्ण काम हैं, सब कुछ पा चुके हैं। सीता हरण तात जनी, कहो पिता सन जाई, जो मैं राम ता कुल सहित कहीं दसानन आई। हितात, सीता हरण की बात आप जाकर के पिताजी से मत कहिएगा। यदि मैं राम हूं तो दशमुख रावण कुटुंब सहित वहां आकर के स्वयं ही कहेगा, गीत दे तजी धरी हरि रूपा, भूषण बहु पट पीत अनुपा, श्याम गात विशाल भुज चारी, स्तुति करत नयन भरी बारी। जटायु ने गीत की देह त्याग करके हरि का रूप धारण किया और बहुत से अनुपम दिव्य आभूषण और दिव्य पीताम्बर पहन लिए। श्री श्याम शरीर है, विशाल चार भुजाएं हैं और नेत्रों में प्रेम तथा आनंद के आंसुओं का जल भर करके वह स्तुति कर रहा है। जय राम रूप अनूप निर्गुण, सगुण गुण प्रेरक सही, दस शीश बाहु प्रचंड खंडन, चंड सर मंडन मही। पाथोद गात सरोज मुख, राजीव आयत लोचनम, नित नेमी रामो कृपाल बाहु विशाल भव भय मोचनम। हे राम जी, आपकी जय हो। आपका रूप अनुपम है, आप निर्गुण हैं, सगुण हैं और सत्य ही गुणों के माया के प्रेरक हैं। दस सिर वाले रावण की प्रचंड भुजाओं को खंड खंड करने के लिए प्रचंड बाण धारण करने वाले, पृथ्वी को शोभित करने वाले, जलयुक्त मेघ के समान श्याम शरीर वाले, कमल के समान मुख और लाल कमल के समान विशाल नेत्रों वाले, विशाल भुजाओं वाले और भाव भय से छुड़ाने वाले कृपालु श्री राम जी को मैं नित्य नमस्कार करता हूँ। आप अपरिचित बल वाले हैं, अनादि अजन्मा अव्यक्त निराकार एक अगोचर अलक्ष्य, गोविंद, वेद वाक्य द्वारा जानने योग्य, इंद्रियों से अतीत, जन्म, मरण, सुख, दुख, हर्ष, शोक आदि द्वंद्व को हरने वाले विज्ञान की घन मूर्ति और पृथ्वी के आधार हैं। तथा जो संत राम मंत्र को जपते हैं, उन अनंत सेवकों के मन को आनंद देने वाले, उन निष्काम प्रिय, निष्काम जनों के प्रेमी अथवा उन्हें प्रिय तथा काम आदि दुष्टों दुष्ट वृत्तियों के दल का दलन करने वाले श्री राम जी को मैं नित्य नमस्कार करता हूँ। जेहि श्रुति निरंजन ब्रह्म व्यापक बिरज अज कही गावही, करी ध्यान ज्ञान विराग जोग अनेक मुनि जेहि पावही। सो प्रगट करना कंद शोभा वृंद अग जग मोही, मम हृदय पंकज भृंग अंग अनंग बहु छवि सोही। जिनको श्रुतियां निरंजन माया से परे, ब्रह्म व्यापक निर्विकार और जन्म रहित कहकर गान करती हैं, मुनि जिन्हें ध्यान ज्ञान वैराग्य और योग आदि अनेक साधन करते पाते हैं, वे ही करुणाकंद शोभा के समूह स्वयं श्री भगवान प्रकट होकर के जड़ चेतन समस्त जगत को मोहित कर रहे हैं। मेरे हृदय कमल के भ्रमर रूप उनके अंग अंग में बहुत से कामदेवों की छवि शोभा पा रही है। जो अगम सुगम स्वभाव निर्मल असम सम शीतल सदा, पश्यति जम जोकी जतन करी करत मन गो बस सदा। सो राम रमा निवास संतत दास बस त्रिभुवन धनी, मम उर बसौ सो समन संस्कृति जासु कीर्ति पावनी। जो अगम और सुगम है, निर्मल स्वभाव है, विषम और सम है और सदा शीतल शांत हैं, मन और इंद्रियों को सदा वश में करते हुए योगी बहुत साधन करने पर जिन्हें देख पाते हैं, वे तीनों लोकों के स्वामी रमा निवास श्री राम जी निरंतर अपने दासों के वश में रहते हैं। वे ही मेरे हृदय में निवास करें, जिनकी पितृ कीर्ति आवागमन को मिटाने वाली है। अविरल भक्ति मांगी बर गीध गयो हरि धाम, तेहि की क्रिया जथोचित निज कर कीनी राम। अखंड भक्ति का वर मांग करके गृध्रराज जटायु श्री हरि के पूरन परम धाम को चला गया। श्री रामचंद्र जी ने उनकी दाकर्म आदि सारी क्रियाएं यथा योग्य अपने हाथों से की।
कोमल चित अति दीन दयाला, कारण बिनु रघुनाथ कृपाला। गीद अधम खग आमिष भोगी, गति दीनी जो जाचत जोगी। श्री रघुनाथ जी अत्यंत कोमल चित वाले, दीन दयालु और बिना ही कारण कृपालु हैं। गीद पक्षियों में भी अधम पक्षी और मांसाहारी था, उसको भी वह दुर्लभ गति दी जिसे योगी जन मांगते रहते हैं। सुनहो उमाते लोग अभागी, हरि तजी होही विषम अनुरागी। मुनि सीतही खोजत दो भाई, चले बिलोकत बन बहुताई। शिव जी कहते हैं, हे पार्वती सुनो, वे लोग अभागे हैं जो भगवान जी को छोड़ करके विषयों से अनुराग करते हैं। फिर दोनों भाई सीता जी को खोजते हुए आगे चले। वे वन की सघनता देखते जाते हैं। संकुल लता बिटप घन कानन, बहु खग मृग तह गज पंचानन। आवत पंथ कबंध निपाता, तेही सब कहीं सांप के पाता। वह सघन वन लताओं और वृक्षों से भरा है, उसे बहुत से पक्षी, मृग, हाथी और सिंह रहते हैं। श्री राम जी ने रास्ते में आते हुए कबंध राक्षस को मार डाला। उसने अपने शाप की सारी बात बता कह दी। दुर्वासा मोहि दीनो सापा, प्रभु पद पेखी मिटा सो पापा। सुनु गंधर्व कहूँ मैं तोही, मोहि न सुहाई ब्रह्मकुल द्रोही। मैं बोला, दुर्वासा जी ने मुझे शाप दिया था, आप प्रभु के चरणों को देखने से मैं पाप मिट गया। श्री राम जी ने कहा, हे गंधर्व सुनो, मैं तुम्हें कहता हूँ, ब्राह्मण कुल से द्रोह करने वाला मुझे नहीं सुहाता। मन क्रम वचन कपट तजी, जो कर भूसुर सेव। मोहि समेत बिरंची शिव, बस ताके सब देव। मन वचन और कर्म से कपट छोड़ करके जो बूढ़े ब्राह्मणों की सेवा करता है, मुझ समेत ब्रह्मा शिव आदि सब देवता उसके वश में हो जाते हैं। सापत ताड़त परुष कहंता, विप्र पूज्य अस गावही संता। पूज्य विप्र शील गुणहीना, शूद्र न गुण गण ग्वान प्रवीणा। शाप देता हुआ, मारता हुआ और कठोर वचन कहता हुआ भी ब्राह्मण पूजनीय है, ऐसा संत कहते हैं। शील और गुण से हीन भी ब्राह्मण पूजनीय है और गुण गणों से युक्त और ज्ञान में निपुण भी शूद्र पूजनीय नहीं है।
कहीं निज धर्म ताही समुझावा, निज पद प्रीति देखी मन भावा। रघुपति चरण कमल सिरुनाई, गेहूं गगन आपनी गति पाई। श्री राम जी ने अपना धर्म भागवत धर्म कह करके उसे समझाया। अपने चरणों में प्रेम दे करके वह उनके मन को भाया। निरंतर श्री रघुनाथ जी के चरण कमलों में सिर नवा करके वह अपनी गंधर्व रूप का स्वरूप पा करके आकाश में चला गया। ताही दे गति राम उदारा, सबरी के आश्रम पगु धारा। सबरी देखी रामगृह आए, मनु के बचन समझीजिए भाई। उदार श्री राम जी उसे गति दे करके शबरी जी के आश्रम में पधारे। शबरी जी ने श्री रामचंद्र जी का को घर में आए देखा। तब मुनि मतंग जी के वचनों को याद करके उनका मन प्रसन्न हो गया। सरसिज लोचन बाहु विशाला, जगा जटा मुकुट सिर उर बनमाला। श्याम गोर सुंदर दोनों भाई, सबरी परिचरण लपटाई। कमल सदृश नेत्र और विशाल भुजा वाले, सिर पर जटाओं का मुकुट और हृदय पर बनमाला धारण किए हुए समस्त सांवले और गोरे दोनों भाइयों के चरणों में शबरी जी लिपट पड़ी। प्रेम मगन मुख बचन न आवा, पुनि पुनि पद सरोज सिर नावा। सादर जल ले चरण पखारे, पुनि सुंदर आसन बैठारे। वे प्रेम में मग्न हो गए। मुख से वचन नहीं निकलता, बार बार चरण कमलों में सिर निभा रही है। फिर उन्होंने जल लेकर के आदरपूर्वक दोनों भाइयों के चरण धोए और फिर उन्हें सुंदर आसनों पर बिठाया। कंद मूल फल सुरस अति दिए राम कहूँ आनी, प्रेम सहित प्रभु खाए बारंबार बखानी। उनने अत्यंत रसीले और स्वादिष्ट कंद मूल और फल ला करके श्री राम जी को दिए। प्रभु ने बार बार प्रशंसा करके उन्हें प्रेम सहित खाया। पानी जोरी आगे भई ठांडी, प्रभु ही बिलोकी प्रीति अति बाड़ी। कही विधि स्तुति करो तुम्हारी, अधम जाति में जन्मति भारी।
फिर वे हाथ जोड़ करके आगे खड़ी होगी। प्रभु जी को देख करके उनका प्रेम अत्यंत बढ़ गया। उन्होंने कहा, मैं किस प्रकार आपकी स्तुति करूं? मैं नीच जाति की और अत्यंत मूढ़ बुद्धि हूँ। अधम से अधम अधम अति नारी, तिन में मैं मति मंदघारी। कह रघुपति सुनो भामनी बाता, मानो एक भक्ति करनाता। जो अधम से भी अधम है, स्त्रियां उनमें भी अत्यंत अधम है और उनमें भी हे पापनाशन मैं मंद बुद्धि हूँ। श्री रघुनाथ जी ने कहा, हे भावनी मेरी बात सुन, मैं तो केवल एक भक्ति ही का संबंध मानता हूँ। जाति पाति कुल धर्म बढ़ाई, धन बल परिजन गुण चतुराई, भक्तिहीन नर सोही कैसे आ, बिनु जल बारिद देखिए जैसा। जाति पाति कुल धर्म बढ़ाई, धन बल कुटुंब गुण और चतुरता, इन सब के होने पर भी भक्ति से रहित मनुष्य कैसा लगता है? जैसे जलहीन बादल शोभाहीन दिखाई पड़ता है। नवदा भक्ति कहूँ तो ही पाही, सावधान सुनो धरो मन माही। प्रथम भक्ति संतः कर संगा, दूसरी रति मम कथा प्रसंगा। मैं तुझसे अब अपनी नवदा भक्ति कहता हूँ, तो सावधान होकर सुन और मन में धारण कर। पहली भक्ति है संतों का सत्संग, दूसरी भक्ति है मेरे कथा प्रसंग में प्रेम। गुरुपद पंकज सेवा तीसरी भक्ति अमान, चौथी भक्ति मम गुण गण करें कपट तजी गान। तीसरी भक्ति है अभिमान रहित होकर के गुरु के चरण कमलों की सेवा, और चौथी भक्ति है कि कपट छोड़ करके मेरे गुण समूह का गान करें। मंत्र जाप मम दृढ़ विश्वासा, पंचम भजन सो वेद प्रकाशा, छठ दम शील बिरती बहुकर्मा, निरत निरंतर संजन धर्मा। मेरे राम मंत्र का जप और मुझ में दृढ़ विश्वास, ये पांचवी भक्ति है जो वेदों में प्रसिद्ध है। छठी भक्ति है इंद्रियों का निग्रह, अच्छा स्वभाव व अच्छा चरित्र, बहुत कार्यों से वैराग्य और निरंतर सत्पुरुषों के धर्म आचरण में लगे रहना। सातवां सम्मोही मैं जग देखा, मोते संत अधिक करी लेखा। आठवां जथा लाभ संतोषा, सपने हूँ नहीं देखई पर दोषा।
सातवीं भक्ति है जगत भर के समभाव से मुझ में ओत प्रोत राम में देखना और संतों को मुझसे भी अधिक करके मानना। आठवीं भक्ति है जो कुछ मिल जाए उसी में संतोष करना और सपन में भी प्राय दोषों को नहीं देखना। नवम सरल सब सन छल हीना, मम भरोस ही हरस न दीना। नव महु एकु जिनके होई, नारी पुरुष सचराचर कोई। नवी भक्ति है सरलता और सबके साथ कपट रहित बर्ताव करना, हृदय में मेरा भरोसा रखना और किसी भी अवस्था में हर्ष और दैन्य अर्थात विषाद का ना होना। इन नवों में से जिनके एक भी होती है वह स्त्री पुरुष जड़ चेतन कोई भी हो, सोई अतिशय प्रिय भामनी मोरे, सकल प्रकार भक्ति दृढ़ तोरे, जोगी वृंद दुर्लभ गति जोई, जो कहूँ आजू सुलभ भय सोई। हे भामनी, मुझे वही अत्यंत प्रिय है। फिर तुझ में भी तो सभी प्रकार की भक्ति दृढ़ है, अतएव जो गति योगियों को भी दुर्लभ है वही आज तेरे लिए सुलभ हो गई है। मम दर्शन फल परम अनुपा, जीव पाव निज सहज स्वरूपा, जनक सुता कई सुधा भावनी, जानही कही करी बर गामनी। मेरे दर्शन का परम अनुपम फल ये है कि जीव अपने सहज स्वरूप को प्राप्त हो जाता है। हे भामनी, अब यदि तू गज गामनी जानकी की कुछ खबर जानती हो तो बता। पंपा सरही जाहू रघुराई, तह होई सुग्रीव मिताई, सो सब कहीं देव रघुबीरा, जानता हूँ पूछूं मति धीरा। शबरी ने कहा, हे रघुनाथ जी, आप पंपा नामक सरोवर को जाइए, वहां आपकी सुग्रीव से मित्रता होगी। हे देव, हे रघुवीर, वह सब हाल बतावेगा। हे धीर बुद्धि, आप सब जानते हुए भी मुझसे पूछते हैं। बार बार प्रभु पद सिरुनाई, प्रेम सहित सब कथा सुनाई। बार बार प्रभु के चरणों में सिर नवा करके प्रेम सहित उसने सब कथा सुनाई।
कही कथा सकल बिलोकी, हरिमुख हृदय पद पंकज धरे। तजी जोग पावक दे हरि पद, लीन भय जन नहीं फिरे। नर विविध कर्म अधर्म बहुमत, शोक प्रद सब त्याग हूँ। विश्वास करी कह दास तुलसी, राम पद अनुराग हूँ। सब कथा कह करके भगवान जी के मुख के दर्शन करके हृदय में उनके चरण कमलों को धारण कर लिया और योग अग्नि से देह को त्याग करके जिला करके वे उस दुर्लभ हरि पद में लीन होगी जहाँ से लौटना नहीं होता। तुलसीदास जी कहते हैं कि अनेकों प्रकार के कर्म, अधर्म और बहुत से मत, ये सब शोकप्रद हैं। हे मनुष्यों, इसका त्याग कर दो और विश्वास करके श्री राम जी के चरणों में प्रेम करो। जातिहीन अघ जन्म मही, मुक्त कीनी असी नारी, महामंद मन सुख चहसी, ऐसे प्रभु हुई बिसारी। जो नीच जाति की और पापों की जन्मभूमि थी, ऐसी स्त्री को भी जिन्होंने मुक्त कर दिया। अरे महादुर्बुद्धि मन, तू ऐसे प्रभु को भूल करके सुख जाता है। चले राम त्यागा बन सोऊं, अतुलित बल नर के हरि कहू दोऊं, बिरही इव प्रभु करत विषादा, कहत कथा अनेक संवादा। श्री रामचंद्र जी ने उस वन को भी छोड़ दिया और वह आगे चले। दोनों भाई अतुलनीय बलवान और मनुष्यों में सिंह के समान हैं। प्रभु विरही की तरह विषाद करते हुए अनेकों कथाएं और संवाद कहते हैं। लक्ष्मण देखी विपन कई शोभा, देखत के ही कर मन नहीं छोबा। नारी सहित सब खग मृग वृंदा, मन ही मोरी करत हरि निंदा। श्री लक्ष्मण जरा वन की शोभा तो देखो, इसे देख करके किसका मन शुद्ध नहीं होगा। पक्षी और पशुओं के समूह सभी स्त्री सहित है, मानो मेरी निंदा कर रहे हैं। हम ही देखी मृग निकर पराही, मृगी कहीं तुम कहाँ भय नाही, तुम आनंद करहूँ मृग जाई, कंचन मृग खोजन ए आई। हमें देख करके जरा डर के मारे हिरणों के झुंड भागने लगते हैं। तब हिरनियां उनसे कहती हैं, तुमको भय नहीं है, तुम तो साधारण हिरणों से पैदा हुए हो, अतः तुम आनंद करो, ये तो सोने का हिरण खोजने आए हैं। संग लाई करनी करी लेही, मन हूँ मोही सिखाऊं देही। शास्त्र सुचिंतित पुनि पुनि देखिए, भूप सुसेवित बस नहीं लिखी।
हाथी हथनियों को साथ लगा लेती हैं। वे मानो मुझे शिक्षा देती हैं कि स्त्री को कभी अकेली नहीं छोड़ना चाहिए। भली भांति चिंतन किए हुए शास्त्र को भी बार बार देखते रहना चाहिए। अच्छी तरह सेवा किया हुए भी राजा को वश में नहीं समझना चाहिए। राखई नारी जतपि उर्माही, जुपति शास्त्र नृपति बस नाही। देखो तात बसंत सुभावा, प्रियाहीन मोहि भय उपजावा। और स्त्री को चाहे हृदय में ही क्यों ना रखा जाए, परंतु युवती स्त्री शास्त्र और राजा किसी के वश में नहीं रहती। हे तात, इस सुंदर बसंत को भी देखो, प्रिया के वचन मुझको ये भय उत्पन्न कर रहा है। विरह विकल बलहीन मोही, जानेसी निपट अकेल, सहित विपन मधुकर खग, मदन किनी बगमेल। मुझे विरह से व्याकुल, बलहीन और बिल्कुल अकेला जान करके कामदेव ने वन भोरों और पक्षियों को साथ लेकर के मुझ पर धावा बोल दिया है। देखी गेहूं भ्राता सहित तासु दूत सुनी बात, डेरा किन्हें मनु तब कटकू हटकी बन जात। परंतु जब उनका दूत ये देख गया कि मैं भाई के साथ हूँ, अकेला नहीं हूँ, तब उसकी बात सुन करके कामदेव ने मानो सेना को रोक करके डेरा डाल दिया।